हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू सिलेक्ट आईएस दोस्तों यहाँ पर हम साइन्स के घटना चकर को डिसकस कर रहे हैं साइन्स में यहाँ पर हम बायोलोजी को कवर कर रहे हैं बायोलोजी पर आपकी ओल्रेडी काफी सारी क्लासेज आ चुकी है उरुन की प्लेलिस्ट इसी च पूछा गया है उन्हें हम यहाँ पर डिसकस करेंगे इसकी अलावा काफी सारी चीज़े आपको यहाँ पर बताई जाएंगी जो आपके एक्जाम के लिए काफी जादा इंपोर्टन्ट है इसलिए आपको क्लास को पूरा देखना है चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को स्टार्ट करने से पहले फ्रेंट्स आपको बता दे कि साइन्स की अलावा हम पॉलिटी और जोग्रफी के घटना चक्र को भी डिसकस कर रहे हैं इनकी भी प्लेलिस्ट अलग से बना दी गई है तो आप प्लेलिस्ट को एक बार जाकर जरूर देखें देखें देख आपका ऑप्शन डी फुफुस या फेफडा दुवारा इस्तंधारियों में सवशन होता है इसे आपको दियान रखना है देखें यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि इस्तंधारियों या इस्तनपाई जीव प्रानी जगत के एक सम्हू को कहते हैं जो कि अपनी नवजात सीश् इनके नर एवं मादा दोनों में इस्तंगरंथियां पाई जाती हैं परन्तु मादा की इस्तंगरंथियां अत्यांत विक्सित होती हैं ये कसेरु की प्रानी मुख्यत है फुफुस फेफडा दुवारा सवशन करते हैं इसे आपको दियान रखना है दूसरा कोश्चन आपक कोई परिवर्तन नहीं होता है सवशन किरिया में इसे आप दियान रखेंगे यहां पर आप इसे समझ सकते हैं देखिए सवशन किरिया रैस्पिरेशन एक जैविक किरिया है जिसमें वायू मंदल से अंतैस्वास किरिया में लगभग 78% नाइट्रोजन 20% ऑक्सिजन 0.324% क आप सभी को पता है जब हम स्वास लेते हैं तो हम काफी सारी ग्यासों के मिश्रन को ग्रहन करते हैं दैन उच्छावास एक्सपिरेशन किरिया में नाइट्रोजन की मात्रा लगभग 78% ही होती है ऑक्सिजन की मात्रा 15.7% कार्बन डायाकसाइड 3.6% जलवास्प 6.2% बाह के सामने हैं मानव सरीर में ऑक्सिजन का अभिगमन होता है सही आंसर option C होगा 2,1,3 देखी यहाँ पर आपको अभिगमन का सही अनुकरम लगाना था तो सबसे पहले क्या आएगा सबसे पहले आपका आएगा 2 यानि की फुफुस के दुवारा दैन रक्त के दुवारा और द के फडो में ही वायई कोषटक अयर से स्पाए जाते हैं जो कि रुधिर कोषिकाव दुवारा गिरे रहते हैं इन कोषिकाव में ऑक्सिजन वायू कोषटक से परवेश कर जाती है तथा CO2 विपरीत दिसा में गती कर जाती है लाल रुधिर कनिकाव में मोजूद लगम प्रोटीन औक्सिजन के वाहक काारिय करके इसे सरीर के विभिन अंगों के उतकों तक पहुचाने का कारिय करता है। नेक्स्ट कोउचिंन फुर्थ कोउचिंन आपके सामने फेफडों में गैसिये विनीमे का इस्थल क्या कहलाता है। आपको याद रखना है फेफडो में गैस ये विनीमे का इस्थल होता है एल वियोली इसे एल वियोली कहते हैं देखिए गैस विनीमे के दोरान आक्सिजन फेफडो से रक्त नली में चली जाती है उसी समय कारबन डायाकसाइड रक्त से फेफडो तक जाती है यह प्रकिरिया फेपडे में स्थित, अलवियोली एवं सुक्ष्म रक्त वाहिकाव के नेटवर्क के बीच संपन होती है। फिफ्ट कोशन आपके सामने हैं, जब रक्त में ऑक्सिजन की सांदरता में कमी आती है, समुद्र सतह से जो जो ऊपर चलते जाते हैं वायू मंडल की वायू का संयोजन अर्थार्थ इसमें विभिन गैसों की प्रतिसत मातराईं तो वही रहती हैं किन्तु वायू का गहनत्व कम होता जाता है। आते पहाडों पर सरीर में ऑक्सिजन की कमी अर्थार्थ हाइपॉक्सिया की कारण हमारी सांस फूलती जाती है और स्वासदर बढ़ती जाती है। सिख्थ कोशन आपके सामने हैं कारण डाई मोन ओक्साइड विशाक्त ता निम्न में से किसको मुख्यत प्रभावित करती है। सही आंसर, option D होगा, रक्त की oxygen को वहन करने की छमता को, तो carbon monoxide की विशाक्तता, रक्त की oxygen को वहन करने की छमता को प्रभावित करती है, देखें, यहाँ पर आप समझ सकते हैं, carbon monoxide रक्त के हिमोगलोबीन से जुड़कर, carboxy हिमोगलोबीन बनाती है, इससे रक्त की oxygen परिवहन शमता कम हो जाती है, 7th question आपके सामने है, निम्न में से कौन सा जैव रूपांतरन मानव सरीर को अधिक्तम उर्जा प्रदान करता है, सही आंसर option B होगा, ATP से ADP, तो आप यहाँ पर इसे समझ सकते हैं, देखिए मानव सरीर दुवारा, विभिन कारियों को करने के लिए आवश्यक उर्जा, रासायानिक, योगिक, एडिनोसीन, ट्राइफासफेट के विगटन से प्राप्त होती है, ATP के जल अप घटन के फलस्वय रूप, ATP का रूपांतरन, एडिनोसीन, डाइफासफेट, तथा एकारबनिक फासफेट में हो जाता है, तथा इस प्रकिरिया में उर्जा मुक्त होती है, जो सरीर के उतक हो, जैसे मास पिश्यों दुवारा परियोग की जा सकती है, Cancer Question, सौषन में उर्जा उत्पादित होती है, सही आंसर option B होगा, ATP के रूप में, कोशिकाउ में उर्जा उत्पादन के लिए औक सिकर विगटन से संबंदित अर्थार्थ, अपच्याई अभिकिरियाओ को सम्मिलित रूप से कोशी किये सुवशन कहते हैं इस किरिया के फलस्वरू पुर्जा ATP के रूप में उत्पादित होती है 9th question आपके सामने है मानव सरीर का कौन सभाग सरीर ताप को नियंतरित रखता है सही आंसर option B होगा फेफड़ा देखिए फेफड़ा यानि की लंग्स एक परमुक सुषन अंग है जो की सरीर ताप को नियंतरित रखता है सुषन किरिया के दोरान सरीर के उतकों में तो फ्रेंट्स यहाँ पर आपका सवशन तंतर का चैपटर समाप्थ हो जाता है अभी नेक्स्ट चैपटर आपके सामने है परिसंचरन तंतर तो यहाँ पर आपको परिसंचरन तंतर से रिलेटिड कोश्यंज को देखना है चलिए देखते हैं इस टॉपिक से किस प्रकार की क कितनी बार धड़कता है सही आंसर ऑप्शन सी होगा 72 तो यहां पर आप देख सकते हैं देखे एक स्वस्त व्यक्ति के हिर्दय की धड़कन एक मिनट में लगभग 72 से 75 बार होती है व्रदों में यह कम जबकि बच्चों में यह सबसे जादा होती है हमारा हिर्दिया प्रती मि इस पंदन की दर स्टेथो इसकॉप दुवारा मापी जाती है जिसमें रोगी के दिल की धड़कन की दुएनी डॉक्टरों के कानों तक दुएनी के बहु परावरतन पहुचती है दूसरा कुश्यन आपके सामने है स्टेथो इसकॉप में रोगी की दिल की धड़कन की दु पहुचती है तीसरा कोश्चन है आपके सामने हिर्दिया कब आराम करता है सही आंसर ओप्शन सी होगा दो धड़कनों के बीच हिर्दिया कब आराम करता है तो हिर्दिया दो धड़कनों के बीच आराम करता है देखे हिर्दिया एक मांसल तंत्र है सामान्यत है यह व्यस्क मन काल कहलाता है इसमें संकुशन के दोरान आगे बढ़ा हुआ रक्त जब धमनियों के रिक्तिस्तान में परवेश पाता है तब धमनी की दीवार और रक्त में संघर्स होता है और रक्त का दबाव बढ़ जाता है अता हिर्दिया के दो संकुशनों के बीच धमनियों में जो रक रक्त भार रहता है उसे विस्राम कालीन रक्त चाप कहते हैं फोर्थ कोशन आपके सामने हैं निम्न में से कौन सा लक्षन हिर्दिया घात से संबंदित नहीं है सही आंसर ऑप्शन डी होगा टांगों में दर्द तो टांगों में दर्द का होना यह हिर्दिया घात हार्ट जनाहट पसीना इवं जी मिचलाना ये सब हिर्दिया घात के लक्षन हैं तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं सीने में दर्द पसीना इवं जी मचलाना बाहा में दर्द तथा जनजनाहट होना इत्यादी लक्षन हिर्दिया घात या हिर्दिया रोग से संबंदित हैं जिबकि ट चार हेतू रुधिर इसकंदन रोधी ओसदियों का उपयोग किया जाता है फिप्त कोशन आपके सामने है निम्न में से कौन हिर्दिया घात के सटीक लक्षन है सही आंसर ऑप्षन डी होगा एक दो चार जी मिचलाना तेज पसीना आना और सीने में तेज दर्द होना ये आपक के सटीक लक्षन है जबकि सिर्दर्द ये आपका यहां पर नहीं होगा सिक्स्त कोशन आपके सामने हैं हिर्दिया में कितने कक्ष होते हैं सही आंसर ऑप्षन बी होगा चार देखिए मानव हिर्दिया छाती के मद्या में थोड़ा सा बाई और इस्थित होता है यह एक दि गशो को दाया तथा बाया अलिंद या एक्टरियम कहते हैं जबकि दो निचले कक्षो को दाया इवं बाया निलै या वेंट्रिकल्स कहते हैं सैवंफ कोशन आपके सामने हैं हिर्दिया इसор एक विद्युतिया तरंग द्वारा निस्पाधित होता है जो उपजदी है सही आंसर ओप्शन C होगा हिर्दिया मेंyardimas इसी कोशिकाई होती है जो विध्यूतिय तरंग उत्पन करती है इन्हेंके कहते हैं हि्रदिया इन ही विद्यूतिय तरंगो दुआरा निस्पादित होता है आठवा कोशन है मानव कलाई में नाड़ी इसपंदन करती है सही आंसर ओप्शन सी होगा हिर्दिय के बराबर चिकित्सा विज्यान में हिर्दिय की धड़कन के कारण धमनियों में होने वाली हलचल को नाड़ी कह हैते हैं सामानियत है नाड़ी इसपंदन की दर हिर्दिय के धड़कने की दर के बराबर होती है नाइंत कोशन है एक सुवस्त व्यस्क मनुष्य में रक्त का कुल परिमाप होता है सही आंसर ओप्शन ए होगा पांच से छै लीटर तो यहां पर आप देख सकते हैं रक्त एक तरल संयोजी उतक है यह रक्त वाहिनियों के अंदर विभिन अंगों में नियामित रूप से गती सील रहता है मनुष्य के सरीर में रक्त की मात्रा सरीर के भार का लगभग साथ से आठ परसेंट होती है अब एक अत्या एक सतर किलोग्राम भारे भार वाले स्वस्त व्यस्क मनुष्य के सरीर में लगभग 5-6 लीटर रक्त होता है जो उसके संपूर्ण सरीर के भार का लगभग 1-3 भाग होता है दस्वा कोशन है एक सामानिया देखे ये कोशन विवादित है इसलिए हम नेक्स्ट कोशन देखेंगे 11 कोशन है आपके सामने रक्त होता है सही आंसर ओप्शन ए होगा एक संयोजी उतक है रक्त वाहिनियों में प्रवाहित होने वाला यह है गाड़ा कुछ चिपचिपा लाल रंग का दरव्य एक जीवित उतक है बारवा कुश्चन आपके सामने है हिमोगलोबीन क्या है तो हिमोगलोबीन क्या होती है सही आंसर उप्शन C होगा मानव रक्त में पाया जाने वाला पधार्थ हिमोगलोबीन मानव रक्त में पाया जाने वाला पधार्थ है तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं हिमोगलोबीन ए कारण होता है हीम की वलय में केंद्रिया भाग लोहो का होता है एक सामान्य व्यक्ति में हिमोग्लोबीन की ओस्तन मात्रा 15 ग्राम या 100 मिलिलीटर रुधिर होती है तता यह सरीर में ग्यासों के परिवहन का कारिय करती है तेहरवा कुश्चन आपके सामने है हिमोग्लोबीन के संबंद में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है सही आंसर ओप्शन सी है यह कुछ अमलिया होता है तो यह कथन यहाँ पर सही नहीं है जबकि हिमोगलोबीन के संबंद में यह लाल रंग का होता है यह फेफडों से कोशिकाओ तक ऑक्सिजन का वाहक होता है यह उतकों से फे हीमोगलोबीन का pH मान 7.1 से 7.4 के मद्ध होता है अर्थार्थ हीमोगलोबीन कुछ चारीय होता है 14 कोशन आपके सामने है रुधिर वर्णिका के संबंध में निम्नलिकित कतनों पर विचार करें इसमें लोहो होता है यह रक्त को लाल रंग प्रदान करता है यह कुछ रोगों के प्रति प्रति रक्षा प्रदान करता है यह रक्त में oxygen का वाहक होता है आपको बताना है यहाँ पर कौन से कथन सही दिए गए हैं तो friends यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका सही आंसर option C होगा एक दो चार एक दो चार यहाँ पर कथन आपका सही दिया गया है देखिए आप देख सकते हैं पहला कथन कहता है इसमें लोहो होता है तो ये आपका सही है दूसरा कहता है यह रक्त को लाल रंग परदान करता है और चोथा कथन कहता है यह रक्त में ऑक्सिजन का वाहक होता है तो एक दो और चार कथन आपके रुदिर वरनिका क संबंध में सही दिये गए हैं पंद्रवा कुश्चन है हिमोगलोबीन के बारे में निमनलिखित कथनों पर विचार कीजिए सबसे पहला कथन यह है रक्त में ऑक्सिजन का संचार करता है तो यह कथन आपका सही है यह लोहो युक्त योगिक है यह कथन भी आपका सही है यह में इसलिए आपको इनको याद रखना है देखिए यहां पर आप समझ सकते हैं 16 कोशन आपके सामने हैं सरीर में हिमोगलोबीन का कारिया है सही आंसर ओप्शन ए होगा ऑक्सिजन का परिवहन करना सत्रवा कोशन है निम्न में से किस प्राकर्तिक पधार्त में लोहो विद्यम मान होता है सही आंसर ओप्शन डी होगा मायोगलोबीन आपको याद रखना है देखिए मायोगलोबीन लगभग सभी इस्तंधारियों सामान्यत यह कसे रुकी प्रानियों के पेशिय उतकों में पाया जाने वाला एक प्रोटीन है लोहो इसका आवस्शक गटक है हेमोगलोबίν का विलय हो जाता है यहां पर आप समझ सकते हैं केंचुवय एक एनिलेड प्रानी है जिसमें हेमोगलोबίν प्लाज्मा में घुला होता है जबकि अन्यक असेरुकियों में यह प्रोटीन लाल रुधिर कनिकाओं में पाया जाता है केंचुए में रुधिरानु रंग हीन और केंदरक युक्त होते हैं और इस जन्तों में परिसंचरन तंत्र बंद प्रकार का होता है 19 वा कोश्चन है रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है सही आंसर ओप्शन B होगा हिमोगलोबीन बीसवा कोश्चन है लाल रक्त कनिकाव का रंग होता है सही आंसर ऑप्शन डी है हिमोगलोबीन के कारण तो लाल रक्त कनिकाव का रंग लाल उसमें हिमोगलोबीन नामक प्रोटीन के ऑक्सिजन से संयुक्त होने के कारण होता है लाल रुधिर का निकाव को एरित्रोसाइट्स भी कहते हैं जो कि सिर्फ कसे रुखियों के रुधिर में होती है मनुष्य में ये केंदरक विहीन और इनकी ओस्तन संख्या पुरुसों में 54 लाग इस्तरियों में 48 लाग प्रती क्यूबिक मिलिमीटर रक्त होती है सरीर में ये गैसो के परिवहन का कारिय करती है 21 कोश्चन है रक्त सरीर में क्या कारिय करता है सही आंसर ओप्षण A होगा सारे सरीर भी ऑक्सिजन पहुचाता है देखिए रक्त एक तरल सेयोजी उतक है जो रक्त वाहिनियों के अंदर विभी नंगों में लगातार बहता रहता है लाल रक्त का निकाए रक्त का एक महत्वपोर्ण घटक है जो फेफडों से ऑक्सिजन और हिमोगलोबीन सरीर के अन्य भागों मिले जाने के लिए जिम्मेदार होती है 22 वा कोश्चन है मनुश्य का ओसत रक्त चाप होता है सही आंसर अप्शन डी होगा 120 बाई 80 तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मनुश्य का ओसत रक्त चाप 122 बाई 80 होता है धमनियों में रक्त दाब की दो अवस्थाएं होती हैं पहले को प्रकुंचन दाब और दूसरे को प्रशारन दाब कहते हैं सामान्य तोर पर प्रकुंचन दाब 120 मिली लीटर हजी तथा प्रशारन दाब 80 मिली हजी होता है रक्त चाप को डॉक्टर इस्फिग्मो मैनोमीटर यंत्र के दुवारा मापता है 23 कोशन है स्वस्थ मनुष्य का रक्त चाप होता है सही आंसर ऑप्शन भी ए होगा 122 मिलीमीटर और 80 मिली मि लीटर 24 कोशन आपके सामने है इनमें से रक्त दाब का मापक यंत्र कौण सा है सही आंसर ऑप्शन सी होगा इस्फिग्मो मैनोमीटर 25 question निम्न उपकरनों में किसको रक्त चाप नापने के लिए परियुक्त करते हैं तो option D 26 question पूछता है किसी व्यक्ति का रक्त चाप 140 mm HG है तो इस उलेक्स में HG से तात परिये क्या है HG की फुल फॉर्म पूछी गई है आपको याद रखना है यहाँ पर HG से तात परिये मरकरी से है option B यहाँ पर आपका सही आंसर होगा 27 question है जब एक व्यक्ति व्रद होते जाता है तो सामानियत है उसका रक्त का दाब सही आंसर option B होगा बढ़ जाता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उम्र के बढ़ने के साथ साथ मानों में रक्त दाब बढ़ जाता है सामानिय रक्त दाब 120 बाई 80 होता है किन्तु इस से अधिक होने पर उच रक्त दाब जबकी 120 बाई 80 से कम होने पर निम्न रक्त दाब किसका रक्त दाब सामानिय है यह आपको यहाँ पर बताना है सही आंसर option D होगा सिरी Y का देखिए सिरी Y का यहाँ पर रक्त दाब सामानिय है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं देखिए सिरी Y का रक्त दाब सामानिय है क्योंकि एक स्वस्त व्यस्क मानव का रक्त दाब हमारे सरीर में रक्त का दाब वायूमंडलिया दाब से अधिक होता है। देखें जब कोई डॉक्टर हमारा रक्त चाप नापता है तो वह वायूमंडलिया दाब के साप एक्ष होता है। निर्वात के साप एक रक्त चाप यहाँ पर आप देख सकते हैं ठल्टी कोशन आपके सामने है निम्न रक्त वर्ग सारवात्रिक दाता होता है आपको बताना है युनिवर्शल डॉलर युनिवर्शल डॉनर कौन सा रक्त वर्ग होता है सही answer option B होगा तो ये होता है आपका O, रक्त वर्ग O, युनिवर्शल डोनर होता है क्योंकि इसमें कोई प्रतिजन, एंटिजन नहीं होता है अता है इसका रुधिर सभी वर्ग के व्यक्तियों को चड़ाया जा सकता है दूसरी और इस वर्ग के प्लाजमा में दोनों प्रतिर रक्षियों एंटिबोडी की उपस्तिती के कारण किसी भी अन्य वर्ग के व्यक्ति का रुधिर इस वर्ग के व्यक्ति को नहीं चड़ा सकते हैं रक्त वर्ग A, B सर्वग्राही होता है इसे आपको याद रखना है 31 कोशन है मानव रक्त दहन के लिए कौन सा रक्त समू सार सार्वभोमिक प्राप्त करता होते हैं कारण रक्त समू A, B की लाल रक्त कोशिका में कोई एंटिजन नहीं होता एवं इसलिए अन्य किसी रक्त समू के साथ समूहन नहीं होता है आपको बताना है कौन सा यहाँ पर सही होगा सही आंसर ओप्षन C है A सही है पर अर गलत है इ जिसके कारण एगलूटिनेशन नहीं होता अता A, B रक्त वर्ग वाले व्यक्तियों को किसी भी रक्त वर्ग का रक्त दिया जा सकता है 33 कोशन है वर्ग A, B रक्त वाला व्यक्ति किसी ऐसे व्यक्ति का रक्त ले सकता है जिसका रक्त वर्ग ऑप्षन D यहाँ पर सही आंसर ह उसके रक्त में antibody का एभाव होता है 35 question है एक व्यक्ति जिसका रक्त समूँ A है सडक दुरगटना में गंभीर रूप से गायल हो जाता है तता चिकित सक रक्तधान की सला देते हैं उसके संबंधियों को रक्तधान हे तू कहा जाता है कि जिनके रक्त समूँ इस परकार पाए ग देख सकते हैं पतनी जिसका रक्त वर्ग O है और आपका पुत्र जिसका रक्त वर्ग A है और आपका फोर्थ यहाँ पर हो जाएगा पुत्री जिसका रक्त वर्ग O है तो यह सभी व्यक्ति उस व्यक्ति को रक्तधान कर सकते हैं देखिए यहाँ पर आप समन सकते हैं एक व तो यहाँ पर सही आंसर ओप्शन भी होगा O negative तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1990 में कार्ल लैंड स्टीनर ने चार रक्त समों A, B, A, B, A, B तथा O की खोज की बाद में रिसस बंदर में एक अलग फैक्टर ढूंडा गया जिसे आरेच फैक्टर नाम दिया गया जहां रक्त समों A में एंटिजन A पाया जाता है वहीं रक्त समों B में B एंटिजन उपस्थि रहता है जबकि A, B समों में A और B एंटिजन दोनों O में कोई एंटिजन नहीं पाया जाता है किसी खास रक्त समों के रक्त को जब विपरीत रक्त समों से मिलाया जाता है तो रक्त ठक्य के रूप में जमने लगता है जिसे रक्त सकंदन ब्लड क्लोटिंग कहते हैं चूंक और नेगेटिव सम्हू के रक्त में ने तो कोई एंटिजन उपस्तित रहता है और ने ही आरेच फैक्टर आता है इस रक्त सम्हू का रक्त किसी व्यक्ति को देने पर कोई इसकंदन नहीं होगा 37 कोईशन फिर से आप से एक स्टोरी बेस पूछा गया है अग्यात रुदिर वर्ग का एक व्यक्ति गंभीर रूप से दुरुगटना ग्रस्त हो जाता है और उसे तुरंत रक्त आधान यानि की बलड ट्रांस्फ्यूजन की जरुरत पड़ती है अस्पताल में आसानी से उप प्रक्ति दुरुगटना में घायल हो गया है उसके रक्त समुह की जाच के लिए समय नहीं है उसे निम्न में से कौन सा खून दिया जाना चाहिए सही आंसर ऑप्शन सी है ओ आरेच नेगेटिव थर्टी नाइन कोशन रक्त समुहों की खोज किसने की आपको बताना है सही आ अन्सर ओप्शन सी होगा बंदर से आपको याद रखना है आरेच कारक का नाम बंदर से समबंदित है तो इन्हें आपको इहाँ पर याद रखना है तो अज की वीडियो में इतना ही क्योंकि वीडियो को हम ज़ादा बड़ा नहीं करेंगे जो बाकी का भी आपकी कोशन यह पर बच्चे हुए हैं इन्हें हम next class में discuss करेंगे I hope कि आपको आज की class पसंद आई होगी तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं फिर next class में thank you so much friends for watching the class keep watching please like share and subscribe thank you